प्रणाम, नमस्कार, मैं हूं ganesh hiwarkar और आप देख रहे हैं मेरा G H T V YouTube channel, जहां पे bollywood से रिलेटेड सारी खबर मिलेगी, पॉलिटिक्स से रिलेटेड सारी खबर मिलेगी। सुशांत सिंह राजपूत, श्रीदेवी, जीवा, दिव्या भारती या जिया खान जैसे कोई भी मिस्टीरियस डेथ हो, जहां पे कोई भी न्यूज़ आती तो बिना डरे, किसी बिना पॉलिटिकल प्रेशर के, किसी के भी दबाव के बगैर इस चैनल पे आपको सिर्फ और सिर्फ सच मिलेगा। चलो आगे बढ़ता हूं मैं, लेकिन इस आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। बहुत लोग क्वेश्चन कर रहे थे कि मैंने aryan khan को support क्यों किया, आज मेरे पास इसका आंसर मिल गया। aryan khan ने लात मार दी karan johar पे, कैसे कैसे पूछो। यही मैं बताना चाहता हूँ कि मेरे को एक बहुत ही सिक्स सेंस शायद भगवान ने दिया हुआ है, मुझे समझ में आती है सारी चीज़ें, कौन सही है कौन गलत है। पहले ही मुझे पता लग गया था aryan khan इनोसेंट है, तभी तो मैंने जवाब लिया था, तभी तो मैंने आगे बढ़ा था इस बारे में, तभी तो मैंने सारी दुनिया के खिलाफ जाके बोला था कि aryan khan इनोसेंट है, और लास्ट में क्या निकला। पहले भी मैंने बोला था सुशांत सिंह राजपूत के साथ गलत है, जब मेरी की पूरी की पूरी इंडस्ट्री bollywood मेरे खिलाफ थी तो भी मैंने बोला, निकला क्या। ऐसे ही मैंने कई बार ऐसे स्टेटमेंट दिए, मैंने कहा था खिलाफ हो दुनिया के या ना हो, सच सच होता है भाई। मैंने कहा था सूर्यवंशी हिट होगी, सूर्यवंशी हिट हुई, कि मुझे कहीं ना कहीं पता चल जाता है क्या है। चलो इस वीडियो में मैं aryan khan की बात करूंगा, बाकी सब तो चलता रहेगा ज़िंदगी में, लेकिन aryan khan, aryan khan ने कैसे लात मार दी मैं बताया आपको। aryan khan के केस के बाद, वैसे ही वो shahrukh khan का बेटा है, लेकिन अब shahrukh khan के बेटे से ज़्यादा aryan khan की पब्लिसिटी हो गई थी पिछले एक साल से हम देख ही रहे। उसके बाद एक तरह से जब वो इनोसेंट साबित हो गया, उसके बाद एक क्लीन चिट जब मिली, तब उसके बाद एक सिंपैथी और एक उस तरह से उसको देखने लग गए ऑडियंस। तो हर कोई bollywood का क्या होता है, प्रोड्यूसर लोग पीछे दौड़ते हैं उस इंसान के जिस इंसान का दौर आने वाला है, जिस इंसान को ऑडियंस चाह रही है, जिस इंसान के पास, जिस इंसान को साइन करते ही पैसा मिलना चालू हो जाएगा। क्योंकि आज सारे प्रोड्यूसर्स की हालत ख़राब है, पूरे bollywood की हालत ख़राब है, karan johar की हालत ख़राब है। ऐसे ही फरहान अख्तर, आपको पता होंगे, फरहान अख्तर की जो बहन है जोया अख्तर, जिन्होंने रणवीर, रणवीर सिंह की पिक्चर बनाई थी एक, वो अपना टाइम आएगा, गली बॉय, ऐसी पिक्चर बनाई थी। तो वो जोया अख्तर भी आज की डेट में परेशान है, वो चाह रहे कि ऐसा कोई bollywood की पिक्चर बनाए जिसमें हमें काफ़ी सारा पैसा मिले और हमारी गाड़ी चल पड़े। ऐसे ही अब एक उनको ट्रम्प का ट्रम्प कार्ड एक ही दिख रहा है कि shahrukh khan का बेटा aryan khan, उसकी पहली पिक्चर आएगी, ऑलरेडी पब्लिसिटी हो चुकी है, shahrukh khan का बेटा है, ऊपर से इतनी सारी पब्लिसिटी के बाद aryan khan की पहली पिक्चर मतलब सुपरहिट होनी है, अच्छा खासा कंसेप्ट लगाएंगे और फिर आर्यन का भी किसी काम चालू हो सकता है। लेकिन aryan khan वो लड़का है, अभी तक तो उसने कोई स्टेटमेंट दिया नहीं, लेकिन आज एक बात बता दूं आपको उसके बारे में कि aryan khan ने बोला कि नहीं मुझे नहीं करनी।
karan johar पर्सनली गए shahrukh khan के थ्रू। देखो भैया, बेटे को लॉन्च करने के लिए बाप के पास जाना पड़ता है। shahrukh khan अब aryan khan के लिए बोलेंगे कि नहीं, तो aryan khan ने बोला पापा को, नहीं मुझे नहीं करनी फिल्म, karan johar की फिल्म नहीं करनी। फिर जोया अख्तर, जोया अख्तर की फिल्म नहीं करनी। लास्ट में उन्होंने उसने ये कहा, क्योंकि ये स्टेटमेंट देना पड़ता है, क्योंकि डायरेक्टली आप किसी को भी बड़े इंसान को जब आपके रिलेशंस है, आपके फैमिली के रिलेशन है, डायरेक्ट मना नहीं कर सकते। तो मुझे ऐसा लगता है aryan khan ने कहा कि नहीं, मैं ये फिल्म नहीं करना चाहता, क्योंकि मैं एक्टिंग में इंटरेस्टेड ही नहीं हूँ, मैं डायरेक्शन में इंटरेस्टेड हूँ। ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, क्योंकि अगर आज aryan khan की जगह कोई भी होता, मैं होता, मेरी बात करो, अगर मैं होता तो मैं तो कर लेता एक्टिंग। मतलब एक बात बता रहा हूँ, मैं भी कोरियोग्राफी ही करता, ऑफ कोर्स मेरे को जो अच्छे से आता है वही करूँगा, लेकिन जब उसका शक्ल सूरत सब कुछ उसके पास है, खून में एक्टिंग है, तो वो आराम से एक्टर बन सकता है। और जिस तरह का माहौल है, वो पहले पिक्चर तो हिट होनी है, बाकी सब होना है, लेकिन उसने रिजेक्ट किया, नहीं I am not interested in acting, will do the direction. और karan johar की इस प्रोजेक्ट को उसने लात मार दिया, जोया अख्तर को भी प्रोजेक्ट को लात मार दिया कि नहीं इनके साथ काम नहीं करना है, मतलब एक्टिंग ही नहीं करनी है बेसिकली, सामने तो यही बोलना पड़ेगा। और शायद अब वही जाने क्या सच है, लेकिन इन दोनों के प्रोजेक्ट को रिजेक्ट कर दिया और aryan khan डायरेक्शन में जाना चाहते हैं। क्या अब aryan khan डायरेक्ट करेंगे shahrukh khan की फिल्म या फिर पता नहीं क्या करेंगे, लेकिन ऑफकोर्स जैसे कि सारे के सारे फिल्म इंडस्ट्री वाले पहले असिस्टेंट डायरेक्शन करते हैं, जैसे ऋतिक रोशन ने भी एक्टिंग करने के पहले karan johar वगैरह का, सॉरी करण अर्जुन वगैरह पिक्चर में उसने असिस्टेंट डायरेक्शन का कोर्स किया। बहुत ऐसे ऐसे एक्टर है, बहुत ऐसे ऐसे डायरेक्टर है जो डायरेक्टर बने, जैसे डेविड धवन के बेटे वरुण धवन के साथ साथ दूसरे जो बेटे थे उन्होंने पहले डायरेक्शन, असिस्टेंट डायरेक्शन किया डेविड धवन अपने ऑफ कोर्स अपने बाप के पापा के अंदर किया, और उसके बाद डायरेक्टर बने जिन्होंने पिक्चर बनाई थी डिशुम, वरुण धवन और जॉन अब्राहम के साथ। तो असिस्टेंट डायरेक्शन शायद aryan khan स्टार्ट करेंगे और उसके बाद डायरेक्टर बनेंगे, लेकिन ये बहुत पेशेंटफुल काम है। जब इंसान को पता होता है कि मेरे सामने तो पड़ा हुआ है सब कुछ, थाली सजी हुई है, तो भी हार्ड वर्क करने की जो कोशिश करता है वो लंबी रेस का घोड़ा हो जाता है। क्योंकि ऋतिक रोशन एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है इसका हमारे सामने, कि उसको पता था मेरे पास तो पूरी साली थाली सजी हुई है, लेकिन पहले असिस्टेंट डायरेक्शन किया, स्पॉट बॉय तक का काम किया, उसके बाद अपने आप को ट्रेंड किया, उसके बाद एक तरह से लॉन्च हुए सुपर हीरो तरह से। तो ये लंबी रेस का घोड़ा चलने के आसार है। और ऐसे ही अब मैं आपको बोल सकता हूँ कि आप भी समझ सकते हो कि मेरी इंट्यूशन सही होती है इंसान को पहचानने की। चलो ऐसे ही खबरों के साथ मैं आपके साथ बने रहूँगा, आप मेरे साथ, आप मेरे साथ सच के लिए।